अब आप हेलो एड़ीवन आइप एम एमके एंड यूर वाचिंग टेक आफिस और इस वीडियमें बात करने वाले इस लेटेस्ट एमाई रूम के बारे में जो कि अपर किया गया है हमारे अकेव के तरफ से और यहां पर आपको काफी अच्छे खासे इंडेस्टिंग मोड देहने को मिल जाते जो कि अक्सर जो अकीब के रोम में हमें देखने को मिलता है तो इस वीडियो में आपको कम्प्रेट डीटेल देना रहा हो कि क्या कुछ नया देहने को मिलता है और कैसे इसके परफॉम्स है और अगर आप इसे डिली लाइफ में यूज करते हो तो क्या कुछ आपको यहां पर फेस करने को मिल सकता है तो वीडियो को फुल एंटक वॉच करते रहें ताकि आपको यह पराद चल पाए कि आपको इसे यूज करना चाहिए या फिर नहीं तो सब सब पहले हमें स्टाट पाइच देखनी को मिल जाता है और यहां पर लीने जो इसका है जो करने लिए यूज किया गया है जो कि आप चाहो तो चेंज कर सकते हो फोर्ट जिलम में यहां पर वर्जन यूज कर रहा हूं और ब्यूल के बात करें तो आपको एमाई रूम का 20.5.20 देखनी को मिलता है जो कि बिल्कुली लेटिस्ट है वहाँ पर आपको फैक्टरी रिसेट एमाई मूवर और यहां पर आपको बैकाप और रिष्टर गाउप्सन दिखाई देता है वहाँ पर निची के अगर आप आप आते हो तो देखनी को मिल जाते हैं यहां पर बाकि एक्ट्रा हेंडल जो तो यहां पर भी आपको always on screen available देखनी को मिलता है जो कि बिल्कुली stable है और perfect काम करता है बट अगर आप इसका regular यूज करते हो ताक बैटरी ट्रेनिंग थोड़ी ज्यादा देखनी को मिलेगी लेकिन only on notification हो गया के लिए आपको कुछ timing के लिए तो सही रहेगा बट perfect है यह काम क कर सकते हो कितने टाइम के लिए 10 seconds schedule वगरा तो यह काफी अच्छा रहेगा लेकिन यहां पर जो always on provide किया गए यह सिर्फ और सिव एमाइवाई 11 का ही फीचर प्रवाइड करता है तो मीट करते हैं कि next update में इमाइवाई 12 का है जो always on फीचर प्रवाइड किया जाएगा जिसके अब बाकिया अधर ऑप्सन भी देखने को मिलता है और यहां पर कवर्ट अर्ट वगरा भी देखने को मिल जाते हैं अगर आप अब अब यह तक वीडियो वाच कर रहे हैं इसका बनला आपको वीडियो के नंतर काफी जड़ा इंट्रेस्ट आ रहा है विडियो आपको यहां पर वाल पर के आसल मिलता है लॉकसिंग का क्लॉक फॉर में टेखनी को मिलता है चार्जिंग का अनिमेशन देखनी को मिलता है जो कि ओल्डी है तो लेटिस्ट अपडेटिट नहीं है वह पर आपको जो अकीब की और से इस्टा कश्माईसन मिलता है स्टेटर सबार का वो आपको देशने को मिलता है जहाँ पर iOS style, pro style और iOS style आप change कर सकते हो अपने यहाँ पर जो QS center और notification एरिया को ठीक है यहाँ आपको देशने को मिलता है weather, time and date, vertical जो कि हमें पोको के अंतर दिखाई देता है brightness panel बलर in recent अगर आप यूज कर सकते हो और control center अगर आपको यूज करन तो यह option किसी काम के नहीं है क्योंकि यह सिर्फ रसी Miwa 11 के QS panel के साथ ही काम करता है तो इन में आपको कोई भी change देखनी को नहीं मिलेगा row and column से related वह पर speed meter, color notification icon और बागी carrier level बगरा देखनी को मिल जाता है और MI room के जो इस्टा feature से वह भी आपको दिखाई देता है यहाँ प option देखनी को मिलते हैं अकीब की ओर से वह पर display की ओर आते हैं तो आपको anti-flaking देखनी को मिल जाता है उसके वाद यहाँ पर आपको dark mode जहाँ पर only dark mode है individual वगरा नहीं है क्योंकि वो सिर्फ से Android 10 को support करता है system font में आपको कुछ इस तरीका देखनी को मिल जाता है कुछ online font भी ह बड़े फिलाल मैंने हैं जो internet connection disconnect कर रहा है जिसके उसे काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे कुछ है जो नेम जो के भी फिलाल है जो सो नहीं हो रहा है सिर्फ सिर्फ कलर आपको दिखाई दे रहे हैं यह इसलिए कि internet connection अभी active नहीं है मोई पर आपको auto rotation और बाकिया दर option देख प्रवाइड किया गया है जो कि पहले हमें देखनी को मिलता था बीच में हटा दिया गया था तब फिर से यह वापस है जो आ गया है जो कि perfectly काम करता है और आप यहाँ से भी डिस्प्ली को कलर है जो चाहूँ आप डे सकते हो या फिर बाइट पर जा सकते हो तो नहीं आपक हो रिमूब एनिमेशन्स वुगेरा और टेशेवल अन्लॉग एनिमेशन वहाँ यहाँ पर कर सकते हो वह पर double tab पर आपको फिचर्स मिल जाते हैं जहांपर आप पावर मेदूर बागादर आप यूज कर सकते हो जार और साथ स्वाइप अप वगरा भी आप यूज कर सकते हो तो मैंने अब यूज आप फेजो कर रिखा है जो कि काम करता है लेकिन थौज आपको लेग हलका सा फील होगा क्योंकि यह MI रूम है और उसके उपर मोड्स है और वह भी Android Pie के उपर है जब क पर्फेक्ट वरकिंगंग आपको। करना पड़ेगा तो काम करता है कोई भी इसुट देहने को नहीं को नहीं पड़ेगा आपको fix करने के लिए यह by default आपको fix मिलता है वह फिंगर प्रिंट scanner का action मिल जाता है जो कि turn on screen reject और answer call का option दिखाई देता है इसके password after reboot यानि आप device को restart करोगे आपको display password in नहीं करना पड़ेगा only one आप अपने finger का यूज करते हुए unlock लोग कर पाओगे वह प्राइस प्रोटेक्शन बैटरी एप अडिशनल यह सब पूश सेम मिलता है बट यहां पर आपको full screen display का option नहीं मिलता है उसके लिए आपको build pro edit करना पड़ेगा अगर हम की बॉल की बात करें तो यहां पर आपको यहां पर कोई भी extra option दिखाई नहीं देता है जैसे कि sound mode का, am i mover का और साथ से यहां पर आपको आपको देखने को मिलते हैं बाकि extra option वह missing है मुए पर हम आजाते हैं अपने sound के profile की और तो यहां पर हम नीचे की आते हैं तो आपको देखने को मिलता है earphone का effect जो कि यहां से काम कर रहा है बट additional के अंतर यह missing देखने को मिल जाता है यहां पर बाकियादर option हुई जैसे कि delete बगर का charging का और बाकियादर option दिखाए जेते है sounds को enable और dissolve करने के लिए screen on timing बिल्कुल ही latest है इसमें कोई भी change आपको देखने को नहीं मिलता है और special features में आपको जो toolbox, click reply, second space, light mode और game turbo भी मिलता है जो कि जैसा था same वैसा ही देखने को मिलता है यहां पर हमारा camera old ही UI के साथ आता है इसमें कोई भी upgrade नहीं हुआ है उमीद करते है कि हो जाएगा बट अभी तो फिलाल नहीं हुआ है पाईवल है जितने भी roam आ रहे हैं यहां पर आप सब कुछ features यूज कर सकते हो कोई भी issues नहीं आएगा और by default यहां पर जो camera go दिया गया है जो की काम करता है बट sometime मुझे problem आई है इसे यूज करने में जैसे कि portrait की picture से जो बहुत मुस्कल से है save कर पाता है आप देख से तो मैं save पर क्लिक कर रहा हूं बट save नहीं कर रहा है नर्मल फोटो को यह क्लिक कर लेता है लेकिन बागे दर फोटो जो save नहीं कर पाता है दिकत करता है तो GK में मुझे थोड़ी बूत कमिया देहने को मिली है सूपर लाइव वॉल पेपर का एक नया option आपको जहीं को मिलता है जहां सब कोई सा भी लाइव वॉल पेपर अप्लाई कर पाऊगे बाइडिफर्ट आपको इनेवल मिलता है तो यह मुझे इसका प्लस पॉइंट लगा बस थोड़ा सा टाइम देना होगा यहां पर इनेवल होने के लिए उसके आप जैसे अप्लाई करोगे यह आपकी होम स्कीन पर एक्टिव हो जाएगा कुछी सेकेंड के अंदर जो कि आप देखते तो कुछ इस तरीके से वह अगर हम लॉक स्कीन के उपर आते हैं तो यह अच्छे से काम करता है और हम होम पर जाएंगे तो बिल्कुल यह स्मूध तरीके से बिहेव करता है तो यहां पर जो सूपर लाइब वॉल पर पर है पर्फेक्ट्ली वर्किंग है वह पर बाके आपको अपको फीचर्स मिल जाते हैं यहां पर FM रेडियो वगरा भी जो दिया गया है और असिस्टेंट का भी ऑप्शन आपको यहां पर दिखाई देता है तो यहां पर जितनी के अंदर आते हैं तो आपको जो थीम का सपोर्ट मिलता है जहां पर MPJ थीम को इंपोर्ट करके आप इजली अपलाई कर पाऊगे कि कैसे करना है और अभी जस्ट मैंने कंट्रोल सेंटर इनेवल करने का एक वीडियो दिया है जो कि आप MIY 11 पर इनेवल कर सकते हो बस थीम का यूज करते हुए तो आपने नहीं वाच किया है तो वाच कर लेना यहां पर आपको बाकिया दर ऑप्सन मिल जाते हैं स्क्रीन रिकॉर्डर कॉंटेक्ट वगएरा और डानवर्ट का अप्सन वगएरा यहां पर एक और चीज में छोटी सी कमी कहुँआ कि अगर आप वाइ तो प्रॉलम आ रहा है बैंकिंग के एप से रिगार्डिंग तेगर आप डिमांड करते हो तो मैं इसके उपर एक डेडिकेट वीडियो दे दूँगा कि किस तरी की से बैंकिंग के आप का फिक्स कर सकते हैं यूज करने के लिए इस MIY12 के रूह के उपर लेकिन आपको और बता है तो मैं वीडियो नहीं करूँगा ताप कमेंट करके ज़रुब बताना कि आपको इसके उपर एक डेडिकेट वीडियो चाहिए या फिर नहीं चाहिए वहीं पर इसके अगर नेट्सिप्टी की बात करें तो आपको नेट्सिप्टी बिल्कुली पास देखने को मिलत तो यहां भी चीज़ आपको प्लस पॉइंट नेखनी को मिल जाता है बस प्रॉलम है हमारे बैंकिंग के एप के रिगर्डिंग का जो कि नो सिम डिडेक्शन आता है तो आप कमेंट करके जरूर बताना तो आज के लिए इतने ही उमीद है कि मैंने आपको कंप्लेंट डिटेल प्रवाइट कर देता है तो हलका फुलका तो कंप्रमाइज करना ही होगा क्योंकि यह डिवाइस को सिर्फोसित हमें अप्टेट देहनी को मिला था ऑफिशल एंडवाइट सेवेन बट पाई आ गया उसके उपर इतने सारे मोडिफिकेशन भी देहनी को मिल गये हैं तो थो कंप्रमाइज करना बनता है तो मिलते निक्स वीडियो में बवाई